दोस्तों, भारत में रह रहे नफरती चिंटुओं की हद देखिए किस हद तक वो आमादा है नफरत फैलाने के लिए, समाज में हिंसा बांटने के लिए, नफरत को बढ़ावा देने के लिए वो हर एक टाइम पर कोई ना कोई साजिश रचते रहते हैं। कुछ ना कुछ उनके दिमाग में फितूर चलते रहता है जिससे हिंदू मुसलमान हो सके, जिससे एक धर्म दूसरे धर्म से लड़ सके। और कल एक और नज़ारा तो आप देख ही चुके हैं कि दुनिया भर में मुसलमान जिस जगह को सबसे ज़्यादा मानते हैं, जहां पर वो नमाज अदा करते हैं, जहां पर हज के लिए जाते हैं, उनका सपना होता है, उनका ड्रीम होता है कि एक बार हम हज को जाएं। उस जगह को लेकर, काबा शरीफ को लेकर यहाँ पर नफरती चिंटुओं की तरफ से एक गाना बनाया गया। काबा शरीफ को जो है चित्रित किया गया, वर्णन किया गया, उसमें भगवान की तस्वीर लगा दी गई, जिसके बाद तमाम मुस्लिम समुदाय के लोगों ने, हिंदू समुदाय के लोगों ने शेयर किया और कहा कि देखिए किस तरीके से जो है समाज में नफरत फैलाने की कोशिश की जा रही है, इसको रोकना चाहिए। दिल्ली पुलिस को भी टैग किया गया। तमाम लोगों ने जो है मांग की कि न्याय हो और इस्लामिक आस्था को किस तरीके से चोट पहुंचाया जा रहा है, इस पर कठोर से कठोर कार्रवाई की जाए। तो कार्रवाई क्या हुई है दोस्तों, वो भी मैं आपको बताऊंगी कि कितनी कार्रवाई हुई और किस तरीके की कार्रवाई हुई है और एफआईआर हुआ भी है या नहीं हुआ है, वो सब कुछ बताऊंगी। लेकिन अब आपको एक बात ये जान लेना चाहिए कि मोदी सरकार जो बड़ी-बड़ी बातें कहते हुए आते हैं धर्म के नाम पर, जात पात के नाम पर, वो सब कुछ एक बार में इस नफरती चिंटुओं की, की वजह से मलियामेट हो गया है। क्योंकि अब ये मामला जो है सऊदी अरब पहुंच गया है दोस्तों। सऊदी अरब के जाने माने ऑथर, जाने माने कॉलमिस्ट इस पूरे वीडियो को शेयर करते हुए क्या कुछ लिख रहे हैं और कैसे मोदी सरकार पर निशाना साध रहे हैं, उसका एक ट्वीट मैं आपको दिखाना चाहूंगी। अब्दुल अलमादी जो है वो काफी मुखर होकर इन तमाम चीजों पर अपनी बात, अपनी राय रखते हैं। इस वीडियो को भी उन्होंने शेयर किया है जो कल जहरा की तरफ से शेयर किया गया था कि कैसे जो है गाने के बोल हैं, तेरे मक्के और मदीने में मेरा भोला पूजा जाता है, सभी लोग एक दूसरे की धार्मिक आस्थाओं का सम्मान करना चाहिए, लेकिन इसके जैसे कुपोषित मानसिकता रूप से कुपोषित लोग इस तरह की, की हरकत करते हुए चैनल का जो है अपने चैनल पर वीडियो डाल रहे हैं। तो ये वीडियो कल खूब वायरल हुई दोस्तों। तो इसी वीडियो को शेयर किया अब्दुल अलमादी ने और किस तरीके से मोदी सरकार को झूठा कहा है, सीधे तौर पर हमारी सरकार के ऊपर निशाना साधते हुए कहा है कि ये झूठ बोलते हैं। देखिए ये लिखते हैं कि ये सर्वविवादित है, भारतीय फिल्म जैसे झूठी होती है, बहुत धार्मिक होती है, झूठ से भरी हुई होती है, बिल्कुल उनके सरकार की तरह ही ये पवित्र काबा को, पवित्र जो सबसे पाक जगह है उसको नुकसान पहुंचाने में ये कुछ कर ही नहीं सकते हैं, उसको छू तक नहीं सकते हैं। लेकिन भारत में इस तरीके से कैसे पवित्र काबा को लेकर इन लोगों की तरफ से ये चीज़ें गाना गाकर जो है नफरत फैलाने की कोशिश की गई है। यहाँ सरकार भी यहाँ की झूठी है। तो इस तरीके से इन्होंने ये पूरा का पूरा ट्वीट जो है शेयर किया है। अब आप सोचिए दोस्तों कि किस तरीके से ये पूरे सऊदी में गया होगा, पूरे सऊदी में इस तरीके से जो है इस पूरे मामले को लेकर क्या सोचा जा रहा होगा, किस तरीके से मोदी सरकार की किरकिरी हो रही होगी, आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं दोस्तों। क्योंकि सवाल सिर्फ धर्म का नहीं है, सवाल देश की इज्जत का भी है। ऐसे लोगों के ज़रिए कैसे इज्जत को जो है इन लोगों के ज़रिए मिट्टी में में मिलाया जा रहा है, कैसे बार-बार इन नफरती लोगों की वजह से हम सबको शर्मिंदा होना पड़ता है। ये नफरती लोग क्या कुछ करते रहते हैं ये आप सब जानते हैं, और इनकी चीज़ें जो हैं वो कितनी ख़तरनाक है ये भी आप जानते हैं कि ये लोग सिर्फ और सिर्फ देश में नफरत फैलाने की कोशिश करते हैं और यही वजह है कि मोदी सरकार की हर बार आलोचना होती है। नुपुर शर्मा के टाइम पर भी कड़ी तरीके से आलोचना हुई थी, आप सबको याद है। तो इस तरीके से इन्होंने दो ट्वीट्स किए हैं जिसमें मोदी सरकार पर निशाना साधा है। अब आपको मैं दोस्तों कुछ और ट्वीट्स दिखाती हूँ जो इसको लेकर कहा जा रहा है क्या कार्रवाई हुई है। तो इस पूरे खबर को लेकर डॉक्टर मेराज हुसैन है वो लिखते हैं, डॉक्टर मेराज हुसैन जो है वो इस पूरे खबर को लेकर लिखते हैं कि हमारी टीम के एक सदस्य द्वारा इस यूट्यूब चैनल के मालिक को समझाने और लीगल एक्शन लिए जाने की बात कहने के बाद ये वीडियो यूट्यूब से गाने के निर्माताओं ने हटा लिया है, लेकिन अभी भी ऑडियो हटाया नहीं गया है। अगले 24 घंटे के अंदर अगर ये ऑडियो नहीं हटाया जाता है और निर्माताओं द्वारा माफ़ी नहीं मांगी जाती है तो हम इस चैनल और इस गाने के लेखक, निर्माता और गायक के खिलाफ अलग-अलग राज्यों में एफआईआर दर्ज कराने जा रहे हैं। तो इसकी तरफ से इन्होंने ये बातें कही है। अब सोचिए दोस्तों कि पुलिस की तरफ से क्या कार्रवाई हुई है। जब तक मैं खबर पढ़ रही हूँ दोस्तों, मुझे नहीं लगता कि कोई कार्रवाई हुई है पुलिस की तरफ से, एफआईआर वगैरह नहीं हुआ है। तो ऐसे एक धर्म को टारगेट किया जा रहा है, ऐसे निशाना बनाया जा रहा है और फिर कहते हैं कि विश्वगुरु का विश्व भर में डंका बज रहा है। ऐसे डंका बज रहा है दोस्तों कि सऊदी अरब के कॉलमिस्ट ऑथर जो हैं इस पूरे मामले पर मोदी सरकार को झूठा करार दे रहे हैं कि वो झूठ बोलते हैं। जिस तरीके से ये गाना झूठा बनाया गया है उस तरीके से यहाँ की सरकार भी झूठी है। कमाल की बात है दोस्तों कि एक की वजह से हम सबको देखना पड़ता है, हम सबको सुनना पड़ता है। हमारा देश का जो भी आंतरिक मामला है, आंतरिक मसले हैं, वो हम सब मिलजुल कर सुलझा लेते हैं, लेकिन इस लेवल पर, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर इन नफरती चिंटुओं की वजह से क्या कुछ झेलना पड़ता है ये आप देख ही चुके हैं। और देखिए कि कैसे जो है अब ये मामला सऊदी पहुंचा, अब कहाँ कहाँ पहुंचेगा ये तो आगे चलकर ही पता चलेगा। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।